सलाम, नमस्ते, हेलो, केम छो। स्वागत है आप सभी का आपके अपने परिवार Bank Ladder पर। तो दोस्तों आपका स्वागत है। सुबह छह बज चुके हैं, ठीक छह बज चुके हैं और आपके सामने Piyush Sir वादे के मुताबिक आ चुके हैं विदाउट डिले। तो दोस्तों आप भी फटाफट से जुड़ जाइए और सेशन को शेयर करिए और अपने सभी दोस्तों को भी जोड़ दीजिए दोस्तों, क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट ये Current Affairs शो है जो आने वाले आपके सभी एग्जामिनेशन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, जिसे मैं आपको डिटेलिंग करके बता रहा हूं हर तरीके से, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, बिल्कुल सभी लोग एक बार आ जाइए, एक बार गुड मॉर्निंग करके बता दीजिए कि यस सर हम लोग आ चुके हैं, ताकि मुझे भी पता चल जाए कि उन संख्याओं में कौन है जो यहां पर आ चुके हैं। दोस्तों यहां पर मैं आपको बता दूं, आप मुझे ऐप पर भी फॉलो कर सकते हैं। अनअकैडमी ऐप पर मेरी फ्री क्लासेस चल रही हैं, यहां पर आप मुझे फॉलो कर सकते हैं दोस्तों ऐप पर। कल से दोस्तों, टुमारो यानी कल से आपको सुबह आठ बजे मैं Current Affairs की क्लास लेने वाला हूं ऐप पर, पोल के थ्रू। बहुत मजा आएगा। छह बजे यहां चलेगी, छह बजे ये क्लास चलेगी Bank Ladder पर यूट्यूब पे, और आठ बजे शुरू होने वाला है आपका, आपके डिमांड पर पोल वाला Current Affairs Unacademy ऐप पर शाम को छह बजे। शाम को छह बजे दोस्तों जुलाई का मंथली Current Affairs चल रहा है, जो इस वीक का जो है जिसमें सारे इंपॉर्टेंट Current Affairs कर रहे हैं हम लोग। तो ये आपका वीकली Current Affairs भी हो जाएगा, जुलाई का मंथली Current Affairs भी दोस्तों हो जाएगा। शाम को भी जो ये Current Affairs होता है ऐप पर, ये भी फ्री होता है और पोल पर होता है, जिसमें आप आंसर करते हैं। रात को नौ बजे उसके बाद वाईफाई स्टडी 2.0 पर ये क्लास चलती है दोस्तों, जिसमें हम लोग बेस्ट 200 प्लस सीरीज लेके चल रहे हैं। बहुत जल्दी आपके लिए एसएससी पे भी हम लोग Current Affairs की क्लास शुरू करने वाले हैं एसएससी एस्पिरेंट्स के लिए। तो दोस्तों आप लोग को बिल्कुल घबराने की जरूरत नहीं है। इस क्यूआर कोड से भी आप मुझे फॉलो कर सकते हैं और नीचे डिस्क्रिप्शन लिंक से भी। और आप लोगों ने अंठानवे हैट डेडिकेट कर दिए हैं, अगर अभी तक किसी ने नहीं किया है तो शतक पूरा कर सकता है। अपने प्रोफाइल के मी में जाइए, वहां पे बहुत सारे हैट होंगे, किसी का छूट गया हो कोई हैट जो डेडिकेट नहीं किया हो तो वो करके शतक पूरा कर सकता है। आपका सब दिल से आभार कि आप लोगों ने इतना प्यार दिया मेरे मेहनत को और आप लोगों ने सराहा और आपके काम आ रही है मेरे नॉलेज, ये भी ऊपर वाले का आशीर्वाद है, ठीक है। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। अनअकैडमी पे टॉप एजुकेटर्स के साथ मैं भी जुड़ चुका हूं दोस्तों। चार August से बहुत सारे बैचेस स्टार्ट हो रहे हैं। चालीस हजार <clears throat> घंटों का रिकॉर्डेड कंटेंट, बीस हजार प्रैक्टिस क्वेश्चन, अंठानवे परसेंट बच्चों का भरोसा, सत्तर से ज्यादा एजुकेटर्स।
दोस्तों यहाँ PSR 10 कोड यूज करना है। दोस्तों आपको कहीं भी PSR 10 कोड मांगे, कहीं भी कोड मांगे PSR 10, ये मेरा कोड है जिसे आप यूज करके स्कॉलरशिप टेस्ट भी दे सकते हैं, मेरी फ्री क्लासेस भी आप ज्वाइन कर सकते हैं, इन बैचेस को भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। स्कॉलरशिप टेस्ट संडे को सुबह 10 बजे होता है, जिसमें 1 करोड़ तक के ये <clears throat> इनाम बांट रहे हैं। रैंक 1 से 3 वाले को 1 साल का बैंक प्लस का सब्सक्रिप्शन फ्री मिल रहा है। बस आपको 36 क्वेश्चन 50 मिनट में करने हैं फ्री में। दोस्तों ये स्कॉलरशिप टेस्ट दीजिए और आप अपना सब्सक्रिप्शन बुक कीजिए। 4 से 10 वालों को 75% स्कॉलरशिप, 11 से 50 वाले को 50% स्कॉलरशिप और रैंक 51 से 500 तक को 25% स्कॉलरशिप, यानी टॉप 500 में तो आ ही जाओगे यार, ये तो डिस्काउंट का फायदा तो मिल ही जाएगा। दोस्तों iPad mini, Apple AirPod, JBL speaker, Amazon voucher. बस आपको करना क्या है, PSR 10 कोड यूज कर संडे को सुबह 10 बजे वाला टेस्ट दे देना है मेरे भाई, बस इतना सा करना है। श्रीकांत, सूरज, विजय, हंटर, नीतीश, क्या भाई साहब खतरनाक नाम है यार, गर्दा उड़ा दे रहे हो तुम लोग। पेपर पेन लेके बैठ जाइएगा सभी लोग, ठीक है, क्योंकि नोट कमाना है तो क्या करना होगा, नोट करना होगा, नोट गिनना है तो पीयूष सिंह कोर्सेज पर दोस्तों अगर आप नहीं ऐसे सर्च कर पा रहे हो तो पीयूष सिंह कोर्स सर्च करोगे तो यहाँ पे आपको मैं देखिए बैंकिंग की सारी चीजें पढ़ा रहा हूँ, आरबीआई की monetary policy, weekly current affair, monthly current affair, ये सारी चीजें चल रही है। अब कल से Daily Current Affairs भी शुरू हो जाएगा। कल से क्या शुरू हो जाएगा, Daily Current Affairs भी शुरू हो जाएगा। दोस्तों <clears throat> अगर आप सब्सक्रिप्शन ले रहे हो तो 2 साल का सब्सक्रिप्शन 325 रुपए पर मंथ, तो एक साल का सब्सक्रिप्शन 542 रुपए पर मंथ, 10-11 रुपए पर डे का खर्चा आता है सब्सक्रिप्शन लेने पे। अगर PSR 10 कोड यूज करते हैं तो और कम हो जाता है, 293 रुपीज पर मंथ मात्र हो जाता है। तो ये दोस्तों आप जो है ज्वाइन कर सकते हैं सब्सक्रिप्शन को भी। आज से 1.5 साल पहले जिस बच्चे ने सब्सक्रिप्शन लिया था उसको ये नहीं पता था Piyush Sir कभी अनअकैडमी पे आके पढ़ाएंगे, आज उसको ये फायदा भी मिल रहा है। तो आप दोस्तों अगर इस सब्सक्रिप्शन को ले लेते हैं तो अगले 1.5-2 साल तक जो भी टीचर आएगा, जो भी सिलेबस चेंज होगा, जो भी कोर्स होगा, सबसे मुक्ति। एक बार ले लिया, जो भी चेंज होगा वो अनअकैडमी देखेगा। दोस्तों हाल ही में किस भारतीय महिला शटलर ने टोक्यो ओलंपिक में कांस्य पदक जीत लिया है दोस्तों, और लगातार दो ओलंपिक में, लगातार दो ओलंपिक में दोस्तों मेडल जीतने वाली वो पहली महिला बन गई हैं। दो ओलंपिक में पदक जीतने वाली पहली महिला बन गई हैं दोस्तों।
बताइए दोस्तों कौन है? तो उनका नाम है मेरे भाई पीवी सिंधु। क्या नाम है? शटलर मतलब बैडमिंटन खेलती हैं और ब्रॉन्ज जीत लिया है दोस्तों 1 अगस्त को। इन्होंने चीन की शटलर बिंग जियाओ पर 21-13, 21-15 से लगातार सीधे सेटों में हराया है दोस्तों। पीवी सिंधु ओलंपिक के व्यक्तिगत इवेंट में 2 पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला बन गई हैं। पुरुषों में यह कारनामा सुशील कुमार ने किया था, कांस्य पदक जीता था उन्होंने 2008 में और सिल्वर जीता था 2002 में। और इन्होंने उल्टा किया है, पहले सिल्वर जीता था 2016 के रियो ओलंपिक में और फिर दोस्तों 2020 में टोक्यो ओलंपिक में इन्होंने क्या जीता? इन्होंने जीता है ब्रॉन्ज। ठीक है, सुशील कुमार आजकल जेल में है अपने ही साथी की हत्या करने के जुर्म में। पतिराम सागर से पीवी सिंधु हैदराबाद से हैं and brand ambassador. Brand ambassador तो पीवी सिंधु भारत की लक्ष्मी की है, दीपिका पादुकोण के साथ। ठीक है, क्लियर है, याद रहेगा। चलिए, निम्न में से किस देश को अगस्त 2021 के लिए यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की अध्यक्षता सौंपी गई है? ये तो पिछले एक साल से बताया जा रहा है कि यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में 5 स्थायी मेंबर होते हैं दोस्तों और 10 अस्थायी मेंबर होते हैं। भारत जनवरी से इसका 2 साल के लिए मेंबर बन गया है और दोस्तों अगस्त में अल्फाबेटिकल भारत को इसकी अध्यक्षता मिल गई है। यूनाइटेड नेशन में भारत के प्रतिनिधि टी एस तिरुमूर्ति जी हैं। Nagaraj Naidu United Nation bureaucracy के हेड हैं दोस्तों। याद रखिएगा 193 कंट्रीज मेंबर हैं इसकी। आखिरी मेंबर साउथ सूडान है, 2011 में ऐड हुआ था। न्यूयॉर्क इसका हेडक्वार्टर है यूनाइटेड नेशन का। यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम की न्यूयॉर्क वाली शाखा में लीगिया नोरोन्हा जो भारत की हैं ये हेड बन गई हैं। ठीक है, याद रहेगा। चलिए, भारत अगस्त महीने के लिए संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के अध्यक्ष के रूप में पदभार ग्रहण करने के लिए तैयार है। इस महीने के दौरान भारत समुद्री सुरक्षा, शांति स्थापना और आतंक विरोधी इन तीन प्रमुख क्षेत्रों में हस्ताक्षर कार्यक्रमों की मेजबानी करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरे दोस्त, क्या टाटा समूह के चेयरमैन 24 अक्टूबर 1945 को यूनाइटेड नेशन आई थी, 75 साल पूरे हुए हैं। 24 अक्टूबर को हम यूनाइटेड नेशन डे मनाते हैं दोस्तों। 75 साल पूरे होने पर भारत ने स्टैंप जारी किया। एंटोनियो गुटेरस यूनाइटेड नेशन के हेड हैं। टाटा समूह के चेयरमैन हैं एन चंद्रशेखरन, है ना, जो पहले रतन टाटा हुआ करते थे। उन्होंने इस वर्ष किस देश में 28,900 करोड़ रुपए इन्वेस्टमेंट करने की अनाउंसमेंट की है दोस्तों? टाटा समूह के जो फाउंडर थे दोस्तों जमशेद जी टाटा, जमशेद जी टाटा जो भारत के पहले पायलट थे और दोस्तों इंडियन एयरलाइंस के पहले अध्यक्ष भी थे और दोस्तों जमशेदजी टाटा के नाम से जमशेद नगर भी है। दोस्तों ये सदी के सबसे बड़े दानी हैं, सबसे बड़े फिलैंथ्रोपिस्ट घोषित किए गए। 102 बिलियन डॉलर का इन्होंने दान किया था दोस्तों अपने जीवन काल में। इन्होंने बिल गेट्स को भी पीछे कर दिया। ओके, क्लियर है, याद रहेगा, समझ गए। तो दोस्तों यहां पे बात हो रही है कि कहां पे इन्वेस्टमेंट करेंगे, तो जाहिर सी बात है टाटा भारत में ही निवेश करेगा। इनसे बड़ा भारतीय कारोबारी हिंदुस्तानीता से भरी हुई जो है कोई और नहीं है। एक बार जब कसाब वाला अटैक हुआ था उसके बाद टाटा से पाकिस्तानियों ने टाटा आ, सुमो के लिए एक टेंडर पास कराया था, उनकी आर्मी को जरूरत थी, तो टाटा ने सीधे मना कर दिया था। कहता हम नेता नहीं हैं कि हम अपने दुश्मन के साथ व्यापार करेंगे, हम ऐसे व्यापार को, ऐसे प्रॉफिट को जो है धूल समझते हैं और तुम्हें जो है कि हम नहीं देंगे अपनी गाड़ी। <clears throat> दोस्तों यह निवेश घरेलू कारोबार के साथ मुख्य रूप से समूह की ब्रिटिश इकाई जगुआर। दोस्तों एक बार जगुआर के पास जब ब्रिटेन में गए थे रतन टाटा, अपने टाटा इंडिका के प्रोजेक्ट को लेके उन लोगों ने मजाक उड़ाया, भगा दिया, बोला फ्लॉप शो है। आज उन्होंने उसको शुरू किया और उससे इतना पैसा कमाया कि जगुआर को ही खरीद लिया दोस्तों। उस ब्रिटेन की कंपनी जगुआर को ही खरीद लिया दोस्तों। अभी पिछले साल उन्होंने अमेरिका की कंपनी मार्को पोलो को खरीद लिया। मार्को पोलो वहां की जो है बड़ी टाटा वो जो है मोटर की कंपनी है। तो दोस्तों ये जो है जगुआर लैंड रोवर में इसका जो है इन्वेस्टमेंट किया जाएगा, ये बात यहां पे कही गई है। इलेक्ट्रिक व्हीकल पे इनका ज्यादा ध्यान है। किस पर ध्यान है दोस्तों? इलेक्ट्रिक व्हीकल्स पर इनका ज्यादा ध्यान है। ठीक है, क्लियर है। 25% हिस्सेदारी हासिल करने का यहां पे लक्ष्य है, जो फिलहाल 2%। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? अच्छा, इलेक्ट्रिक व्हीकल से याद आया दोस्तों कि ओला अपना इलेक्ट्रिक स्कूटर का सबसे बड़ी फैक्ट्री तमिलनाडु में बना दी, दुनिया की सबसे बड़ी फैक्ट्री। ओके, निम्नलिखित में से किस उपन्यासकार की रचना है इन एन आइडियल वर्ल्ड, जो 2022 में प्रकाशित होगी? तो इन एन आइडियल वर्ल्ड जो है ये कुणाल बासु की नॉवेल है दोस्तों, जिसे अगले साल प्रकाशित किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसके द्वारा ई रूपी डिजिटल भुगतान समाधान लॉन्च किया जाएगा? ई रूपी है दोस्तों, रुपए नहीं है।
रुपए नहीं है, रुपए तो भारत का पेमेंट गेटवे है मास्टर कार्ड वीजा की तरह। यहाँ ई रूपी की बात की गई है। ये डिजिटल पेमेंट सॉल्यूशन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने लॉन्च किया दोस्तों। और ये क्या है? ये है कि विदाउट इंटरनेट, विदाउट स्मार्टफोन दोस्तों, एक सिंपल एसएमएस या क्यूआर कोड के थ्रू आपको एक वाउचर आएगा जिसे रिडीम करके आप कुछ भी परचेस कर सकते हैं ऑनलाइन। तो यानी कि किसी कार्ड की जरूरत नहीं है, किसी डिजिटल पेमेंट ऐप की जरूरत नहीं है, किसी इंटरनेट की जरूरत नहीं है, एसएमएस के थ्रू ये काम कर जाएगा। इसको एक डिजिटल पेमेंट की क्रांति में एक और एक माइलस्टोन बनाया बताया जा रहा है कि गरीब लोगों के लिए भी सक्षम हो जाएंगे इससे। भारत की कोई भी डिजिटल पेमेंट क्रांति हो दोस्तों, उसकी देन एनपीसीआई ही है, जिसे आरबीआई और आईबीए ने मिलकर शुरू किया था सन 2008 में। इंडियन बैंक एसोसिएशन और आरबीआई ने शुरू किया था 2008 में, जिसके सीएमडी हैं Dilip Asbe. Payment and settlement act 2007 के अंतर्गत इसको मुंबई में स्टेब्लिश किया गया था दोस्तों। National payment corporation of India एक डिजिटल पेमेंट की अम्ब्रेला ऑर्गेनाइजेशन है। ऐसी अम्ब्रेला ऑर्गेनाइजेशन स्टार्ट करने के लिए 500 करोड़ रुपए की आवश्यकता होती है, अभी एग्जाम में पूछा भी था। National payment corporation of India. Indian bank association के हेड है राज किरण राय जी, जो यूबीआई के हेड है दोस्तों, और आरबीआई के 25वें गवर्नर शक्तिकांत दास जी आप तो जानते ही हैं। क्या बताना है दोस्तों, रुपए तो भारत का पहला पेमेंट गेटवे था जिसे सबसे पहले हमने भूटान में लॉन्च किया था, ठीक है। और भारत में सबसे पहले 2013 में पूर्व राष्ट्रपति भारत रत्न स्वर्गीय प्रणब दा ने, प्रणब मुखर्जी जी ने बनारस में इसे काशी गोमती ग्रामीण बैंक में लॉन्च किया था, जिसका sponsor bank Union Bank of India है। यूनियन बैंक ऑफ इंडिया में दोस्तों कॉरपोरेशन बैंक और आंध्रा बैंक मर्ज हुए हैं दोस्तों, याद रखिएगा। Good people to bank with उसको आ, उसकी टैगलाइन है। 1919 में उसकी स्थापना हुई थी, महात्मा गांधी ने की थी। एकमात्र ऐसी जो है कि बैंक है। और अभी Raj Kiran Rai ji Union Bank of India के और आईबीए के दोनों के हेड हैं, है ना। तो ये बहुत अच्छी चीज शुरू की गई है दोस्तों। इसका दो तीन दिन से ही प्रचार चल रहा था, हम लोगों ने दो तीन दिन पहले से इसको पढ़ रहे हैं। अगला प्रश्न है कि मुस्लिम महिला अधिकार दिवस कब मनाया जाता है? When is Muslim women rights day celebrated? दोस्तों ह्यूमन राइट्स डे हम लोग मनाते हैं 10 दिसंबर को, ह्यूमन राइट्स डे मनाते हैं, जिस दिन नोबेल प्राइज दिया जाता है, मानवाधिकार दिवस, उस दिन अल्फ्रेड नोबेल की पुण्यतिथि भी है। खैर, वुमेन्स राइट्स डे दोस्तों किस दिन मनाया जाता है? जिस दिन 2019 में ट्रिपल तलाक को अवैध घोषित किया गया था भारत में और मुस्लिम महिलाओं के जीवन को सुखमय बनाया गया था। कोई भी ऐसे तीन बार तलाक बोल के किसी औरत की जिंदगी को डिसाइड नहीं कर सकता, उसे अपने घर से बेघर नहीं कर सकता। एक मुस्लिम औरतों को के परिवारों को नजदीक से देखा है मैंने, बच्चे बड़े हो जाते हैं फिर भी माँ डरती है कि शौहर नाराज ना हो जाए, शौहर गुस्सा ना हो जाए, तीन बार तलाक बोलेगा मेरा खेल खत्म हो जाएगा। और ऐसा कई बार होता था जबकि औरत बूढ़ी हो जाती थी तो भाई मन जो है नई औरतों में लगने लगता था, तो पुरानी पे गुस्सा हो भी जाते थे। तो इन चीजों से मुक्ति जो है मिल दिला दिया सरकार ने। एक अगस्त के दिन 2019 में ये काम हुआ था, इसलिए एक अगस्त को मुस्लिम महिला अधिकार दिवस मनाया जाता है, मुस्लिम महिला अधिकार दिवस मनाया जाता है। क्लियर है, याद रहेगा। चलिए बहुत बढ़िया मेरे दोस्त, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। आप लोग प्री एग्जाम कैसा हुआ है? कोई प्री एग्जाम दे के आया आरआरबी में? क्या अटेम्प्ट आप लोग करके आ रहे हो? कैसा पेपर था, टफ था या इजी था? थोड़ा सा बताइएगा, क्योंकि बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज हैं कि मेरा अटेम्प्ट इतना है सर, क्या मैं तैयारी करूं ना करूं। तो आप लोग बताइए जो लोग एग्जाम दे के आए हैं, अभी हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं। दोस्तों जी ट्वेंटी संस्कृति मंत्रियों की बैठक में भारतीय प्रतिनिधि मंडल का नेतृत्व किसने किया है? Who led the Indian delegation to the G twenty culture ministers meeting. तो दोस्तों जी ट्वेंटी संस्कृति मंत्री जो कल्चर मिनिस्टर्स हैं, इनकी मीटिंग को जो है एड्रेस किया है मीनाक्षी लेखी ने। मीनाक्षी लेखी जो है ने संस्कृति राज्य मंत्री हैं, लेकिन संस्कृति मंत्री कौन है दोस्तों? मेरे हिसाब से जी किशन रेड्डी जी हैं, जिन्होंने अभी खुशखबरी दी थी कि ढोलावीरा को और रामप्पा मंदिर को वर्ल्ड हेरिटेज साइट घोषित कर दिया गया। रामप्पा मंदिर तेलंगाना उनतालीसवां वर्ल्ड हेरिटेज साइट और ढोलावीरा कच्छ गुजरात वाला चालीसवां वर्ल्ड हेरिटेज साइट बन गया। कच्छ भारत का सबसे बड़ा जिला है, सबसे पश्चिमी जिला है, मरीन नेशनल पार्क है, सफेद रण है। कच्छ का कुनरिया गांव में पहला बालिका पंचायत चुनाव हुआ है। कच्छ में भारत का सबसे बड़ा सोलर पार्क एनटीपीसी बना रहा है। NTPC national thermal power corporation 1975 Gurdeep Singh, सबसे बड़ी बिजली बनाने वाली कंपनी, जिसका तपोवन बांध उत्तराखंड में टूट गया था ग्लेशियर टूटने की वजह से। एनटीपीसी जो भारत की सरकारी कंपनियों में बेस्ट एम्प्लॉयर है, प्राइवेट में एचसीएल टेक्नोलॉजी और दुनिया में सैमसंग। दोस्तों यहाँ पे बता रहे हैं आरजे वसु सर फोर्थ शिफ्ट में 52 किए हैं।
अब बाकी लोग भी बताइए भैया आपने कितना किया। यही कुछ अटेम्प्ट आ रहे हैं, मतलब इस बार आरआरबी का भी पेपर टफ आया था, इसलिए ये घबराने की कोई जरूरत नहीं किसी को कि सर मेरा अटेम्प्ट कम हुआ है। कभी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में ये बात याद रखो कि तुमने क्या किया है इससे ज्यादा इंपॉर्टेंट है तुम ये पता करो बाकी लोगों ने क्या किया है। तुम्हें एक क्वेश्चन नहीं आया, तुम उदास हो, उदास होने के पहले ये चेक कर लो बगल वाले को आया था क्या। तुम अपने लोगों से पूछ लो इस क्वेश्चन का जवाब तुम दिए थे, अगर तुमने नहीं दिया उन लोगों भी नहीं दिया तो बात बराबर है। यहां पास नहीं होना, यहां पे दूसरे से ज्यादा नंबर लाना है। अगर पेपर टफ आया है तो केवल तुम्हारे लिए नहीं आया, सबके लिए आया है। अटेम्प्ट कम हुए हैं तो सबके लिए हुए हैं, ओके। इसलिए कोई भी टेंशन इस चीज में मत लिया करो। हाँ, बाकी के अगर भाई साहब सत्तर अटेम्प्ट हो रहे हैं और तुम्हारे जो है साठ हो रहे हैं तब दिक्कत है, तुम्हारे पचपन हो रहे हैं तब दिक्कत है। सबके अगर इसी अट्ठावन पचपन बावन चौवन ऐसे है तो भाई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। माइनस मार्किंग और नॉर्मलाइजेशन और सब मिला जुला के तुम रेस में बने रहोगे और आगे आ जाओगे, ठीक है। इसलिए टेंशन बिल्कुल मत लिया करो कॉम्पिटिटिव एग्जाम। कितने लोग ऐसे उदास रहते हैं, बाद में कहते हैं पीयूष सर आपकी बात सही हो गई। अभी ये देखो आरबीआई ऑफिस अटेंडेंट में कितने सेलेक्ट हुए, बोले सर आपकी बात सही थी कि पेपर टफ था तो सबके लिए था, हम सेलेक्ट हो गए सर। दिस देखिए अब दोस्तों यहां पे बात करें कि दिल्ली कॉन्स्पिरेसी बुक भी लिखी थी मीनाक्षी लेखी ने, अगर याद कीजिए पिछले साल को। जी ट्वेंटी की जो इस बार की मीटिंग हो रही है दोस्तों वो कहां पर हो रही है? इटली में हो रही है। जी ट्वेंटी की अगले साल जो मीटिंग होगी वो इंडोनेशिया में होगी। इंडोनेशिया दुनिया का सबसे बड़ा द्वीप समूह है, सबसे सर्वाधिक मुस्लिम आबादी वाला देश है। और उसके बाद 2023 में इंडिया में होगा, उसके बाद ब्राजील में होगा जी ट्वेंटी। जी सेवन दोस्तों इस बार, जी सेवन इस बार यूके में हो, हो, हो रहा है। अगली बार दोस्तों जर्मनी में होगा, उसकी अगली बार जापान में होगा, उसके बाद इटली में होगा। दोस्तों ब्रिक्स इस बार इंडिया में हो रहा है, अगली बार चाइना में होगा, उसके अगली बार साउथ अफ्रीका में होगा, फिर ब्राजील, फिर रशिया, फिर इंडिया, फिर चाइना, फिर साउथ अफ्रीका में होगा। ठीक है, क्लियर है, याद रहेगा। <clears throat> चलो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोकमान्य तिलक राष्ट्रीय पुरस्कार हाल ही में किसने जीता है? Who has recently won the Lokmanya Tilak national award, किसने जीता है?
फटाफट से बताएंगे मेरे भाई। लोकमान्य तिलक को भारतीय संतोष का जनक कहा जाता है दोस्तों। बाल लाल पाल, बाल गंगाधर तिलक, लोकमान्य तिलक जिन्हें आप कह रहे हैं, आ, लाला लाजपत राय और बिपिन चंद्र पाल, इन तीनों लोगों ने ये देखा कि भारत में सबको इकट्ठा नहीं होने दिया जा रहा है। इन्होंने दोस्तों ये देखा कानून में कि भारतीय कोई आयोजन अगर धर्म का आयोजन होता है वहां इकट्ठा हुआ जा सकता है। तो दोस्तों लोकमान्य तिलक ने जो गणपति बैठाने की परंपरा जो महाराष्ट्र में शुरू हुई है, दस दिन के गणेश जी, वो बैठाने शुरू किए। और लोकमान्य तिलक ने यहाँ पे पर्चियां बांटी भारत के आजादी के लिए। और दोस्तों इस तरीके से भारत के जनमानस में आजादी का एक बिगुल बजाया, इसलिए भारत की आजादी का जनक कहा जाता है बाल गंगाधर तिलक को, जिन्हें लोकमान्य की उपाधि मिली थी। आज भी गण-, गणेश जी के मंडप जो लगते हैं पूरे महाराष्ट्र में, वहां लोकमान्य तिलक जी की फोटो लगती है। आईबीपीएस में पूछा हुआ क्वेश्चन है ये कि ग-, जो गणपति पूजा है ये महाराष्ट्र में किसके द्वारा स्थापित की गई थी। तो दोस्तों लोकमान्य तिलक नेशनल अवार्ड से सम्मानित किया गया है साइरस पूनावाला। साइरस पूनावाला भारत के आठवें रच-, अमीर आदमी हैं, भारत के आठवें अमीर आदमी हैं दोस्तों साइरस पूनावाला। पुणे स्थित वैक्सीन निर्माता सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के फाउंडर हैं, मालिक हैं दोस्तों, जिसने कोविशील्ड बनाई। कोविशील्ड किसके साथ मिलके बनाई दोस्तों? ऑक्सफोर्ड और एस्ट्राजेनिका के साथ मिलकर बनाई, एस्ट्राजेनिका के साथ मिलकर बनाई। दोस्तों इन्होंने निमोनिया की वैक्सीन भी बनाई, न्यूमोकोकल वैक्सीन भी इन्होंने बनाई दोस्तों। और इसके बाद इन्होंने अभी स्पुतनिक वी, जो दुनिया का पहला कोरोना का वैक्सीन था जिसे रशिया ने बनाया था, इसको भी बनाने का जो है एग्रीमेंट कर लिया है। तो दोस्तों दुनिया के ये सबसे बड़े वैक्सीन निर्माताओं में से एक हैं। इनके लड़के जो हैं सीईओ हैं इस फर्म के, नाम है अदार पूनावाला। अदार पूनावाला को दोस्तों एशियन ऑफ द ईयर का भी अवार्ड मिला है। और अदार पूनावाला ने अभी मैग्मा फिनकॉर्प को खरीद लिया है, बंगाल की फाइनेंशियल फर्म है जिसका नाम उन्होंने पूनावाला फिनकॉर्प रख दिया है। इस कंपनी का नाम पूनावाला फिनकॉर्प रख दिया है दोस्तों, याद रहेगा सभी लोगों को, क्लियर है।
बहुत बढ़िया मेरे भाई। हाल ही में किसने नौसेना इंडियन नेवी के डिप्टी चीफ का कार्यभार संभाला है? नेवल चीफ दोस्तों यहाँ पे करमवीर सिंह जी हैं, ये नेवल चीफ हैं दोस्तों, admiral Karambir Singh. Rakesh Bhadauria airfield marshal, ये एयरफोर्स के चीफ हैं दोस्तों। ये मनोज मुकुंद नरवणे ये जनरल हैं दोस्तों, आर्मी चीफ है, जिन्हें अभी नेपाल ने मानद उपाधि दी दोस्तों। और बिपिन सिंह रावत ये सीडीएस हैं, भारत के पहले चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ। इन तीनों के हेड, इन तीनों के हेड पहली बार कोई अभी तक राष्ट्रपति ही हेड किया करते थे, एक नई पोस्ट बना दी गई चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ की, क्योंकि तो कारगिल वॉर के समय इन तीनों के बीच में कोऑर्डिनेशन की कमी देखी गई थी। तो दोस्तों बच कौन गए? एस एन घरमेड। तो एस एन घरमेड को deputy chief of naval staff बना दिया गया है, जिन्होंने जी अशोक का की जगह ली है। नेक्स्ट क्वेश्चन मेरे भाई, हाल ही में किसने लेखा महानियंत्रक का कार्यभार संभाला? Recently who has taken over the charge of controller general of account CGA. 25वां CGA कौन बना है? कुल मिला के ये क्वेश्चन यहां पे आ रहा है। तो दोस्तों यहां पे क्वेश्चन का आंसर है दीपक दास। दोस्तों राकेश झुंझुनवाला आकाश एयरलाइंस नाम से एक नई कंपनी ओपन कर रहे हैं एयरलाइंस की, ठीक है। अब दोस्तों दीपक दास जी हमारे कंट्रोलर जनरल ऑफ अकाउंट बन गए हैं 25वें। याद रखिएगा, संवैधानिक पदों पे बैठे हुए लोगों को याद रखिए, 25वें गवर्नर हमारे शक्तिकांत दास जी भी हैं। 13वें हमारे देश में क्या है, ये वाइस प्रेसिडेंट 13वें हैं। 14वें हमारे देश में प्रेसिडेंट हैं और 15वें हमारे देश के प्राइम मिनिस्टर हैं, ठीक है। 48वें हमारे देश के चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया हैं और 24वें हमारे देश के chief election commissioner Sushil Chandra हैं और 48वें chief justice of India N V Ramana है। तो जो महत्वपूर्ण जितने भी हमारे संवैधानिक पद हैं उनका नंबर हमें रटा हुआ होना चाहिए। देखिए वैभव भी बता रहे 15वें अटॉर्नी जनरल हैं के के वेणुगोपाल। अटॉर्नी जनरल कौन होता है? अटॉर्नी जनरल होता है महाधिवक्ता, जो भारत सरकार का वकील होता है, भारत सरकार का पक्ष रखेगा। ट्रिपल तलाक पे कोई आ गया बोले कि भाई भारत सरकार का डिसीजन गलत है, तो के के वेणुगोपाल अपना पक्ष रखेंगे, नहीं सही है। तो दोस्तों अभी एसोसिएट अटॉर्नी जनरल अमेरिका का कौन बना है? वनीता गुप्ता बनी है, Vanita Gupta. And Ontario municipal employees retirement system ने किस भारतीय कंपनी में आईएफसी से 19.4% हिस्सेदारी हासिल की है? दोस्तों यहां बात हो रही है आईएफसी की, इंटरनेशनल फाइनेंस कॉरपोरेशन वर्ल्ड बैंक ग्रुप की एक कंपनी है, पांच वर्ल्ड बैंक ग्रुप है जिसकी एक कंपनी है आईएफसी। आईएफसी ने दोस्तों अभी फेडरल बैंक का केरल में हिस्सेदारी खरीदा है। फेडरल बैंक के हेड हैं श्याम श्रीनिवासन, जिन्हें सी बैंकर ऑफ द ईयर का अवार्ड मिला था। फेडरल बैंक का हेडक्वार्टर अलुवा कोच्चि केरल में है। आईएफसी ने दोस्तों अभी 250 मिलियन का लोन दोस्तों किसे दिया है? एचडीएफसी को दिया था। तो यहां हिस्सेदारी खरीद रहा है, यहां लोन दे रहा है और यहां हिस्सेदारी बेच रहा है। यहां आईएफसी ने हिस्सेदारी बेची है। अब किसे बेची है दोस्तों? एज्योर पावर को यहां पे हिस्सेदारी बेची है आईएफसी ने। ठीक है, क्लियर है, याद रहेगा। चल नेक्स्ट क्वेश्चन है QS best student, best student मतलब student of the year, cities student के लिए बेस्ट सिटी क्या होगी? इस रैंकिंग के अनुसार भारत को एम्प्लॉयर एक्टिविटी इंडिकेटर में वैश्विक स्तर पर टॉप हंड्रेड सिटीज में स्थान दिया गया है। किसे स्थान दिया गया है, किस सिटी को कौन सा स्थान मिला है, यहां पे क्वेश्चन है, आप लोगों को बताना है। बताइए। आरआरबी का पेपर इस बार टफ आ रहा है, जैसा कि आप लोगों का रिव्यू मैं देख रहा हूं। बच्चे पूछ रहे हैं पचपन अटेम्प्ट किया है सर मेरा हो जाएगा, अट्ठावन अटेम्प्ट किया है, चौवन अटेम्प्ट किया है, बावन, इसी के आसपास मेरे को अटेम्प्ट आ रहे हैं, इसलिए टेंशन मत लीजिएगा, सबके यही आ रहे हैं, तो सबके यही आ रहे हैं तो सही है, ठीक है। इसीलिए आज मैंने इस क्लास में भी ये पूछा है दोस्तों, ठीक है। तो दोस्तों यहां पर मुंबई का स्थान बावनवा है दोस्तों, याद रखिएगा। मुंबई ने फिफ्टी सेकेंड रैंक हासिल की है top hundred cities globally in the employee activity indicator. Employee employer activity indicator में मुंबई को स्थान मिला, एम्प्लॉयर मतलब कंपनियों की एक्टिविटी में। बेंगलोर को सातवां रैंक मिला है, किसमें दोस्तों? ये ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ये ज्यादा इंपॉर्टेंट है। बेंगलोर को सातवां रैंक मिला है, टॉप टेन में है बेंगलोर। किस चीज में? इंडिकेटर ऑफ फॉर स्टूडेंट, विद्यार्थियों के लिए जो अफोर्डेबल सिटी फॉर स्टूडेंट है वो बेंगलोर है। अफोर्डेबल सिटीज फॉर स्टूडेंट जो है वो बेंगलोर को माना गया है। ईज ऑफ लिविंग इंडेक्स में बेंगलोर पहले से जो है कि चल रहा है टॉप पे ईज ऑफ लिविंग इंडेक्स में, और Bangalore fastest growing tech city में भी दोस्तों पहले नंबर पे चल रहा है।
बेंगलोर कर्नाटक की राजधानी है, जहां के जैन यूनिवर्सिटी में इस बार का खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम होने वाला है। यहाँ के एयरपोर्ट केम्पेगौड़ा एयरपोर्ट को वॉइस ऑफ कस्टमर अवार्ड मिला है। और दोस्तों कर्नाटक में बसवराज मुंबई बसवराज बोम्मई नए मुख्यमंत्री और थावरचंद गहलोत नए राज्यपाल बन गए हैं। बेंगलोर में एलॉन मस्क की कंपनी टेस्ला का रजिस्ट्रेशन हो चुका है। इसरो का हेडक्वार्टर यहाँ पे है ही दोस्तों, ठीक है, क्लियर है। चलिए, और इसरो का भी हेडक्वार्टर है। और अगला क्वेश्चन है इसरो। इसरो और नासा का ज्वाइंट मिशन है निसार। निसार क्या है दोस्तों? इसरो और नासा का यानी भारत और अमेरिका का ज्वाइंट मिशन है, अर्थ ऑब्जर्वेशन और क्लाइमेट चेंज पर एक मिशन है दोस्तों। NASA ISRO synthetic aperture radar satellite ये कब लॉन्च की जाएगी दोस्तों? जो अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट होगी जो कि क्लाइमेट चेंज पे अपनी सारी की सारी रिपोर्ट देगी। वैभव जी एक आपको सजेशन दे रहे हैं कि जिनके अभी एग्जाम बाकी हैं वो डेली चार से पांच मॉक लगाएं अलग अलग डिफरेंट platform पे। बहुत अच्छा आपने सुझाव दिया है वैभव जी, यहाँ पे मैं भी आपके साथ सहमत हूं, क्योंकि आपने जो कहा है मैं बता दूं कि प्री का एक भी नंबर काउंट नहीं होता है। प्री वैकेंसीज के 20 गुने लोगों को सेलेक्ट करके मेंस में लाने के लिए एक दिन एग्जाम कराने के लिए किया गया एग्जाम है। प्री केवल सीरियस बच्चों को शॉर्टलिस्ट करने के लिए गेम है। प्री में आपका नॉलेज कम नहीं पड़ता दोस्तों, प्री में आपका टाइम कम पड़ जाता है, आपके क्वेश्चन बचे रह जाते हैं, टाइम कम पड़ जाता है। और इस टाइम मैनेजमेंट को जीतने का यही तरीका है कि ज्यादा से ज्यादा ऑनलाइन टेस्ट दीजिए, क्योंकि आपकी नॉलेज भरपूर है, बस प्रैक्टिस की जरूरत है। दोस्तों आपसे कम उम्र का बच्चा जो है गेम में आपसे ज्यादा आगे निकल जाता है कंप्यूटर गेम में। क्यों? आपसे ज्यादा नॉलेजेबल नहीं है वो, आपसे ज्यादा सीरियसली गेम खेल रहा है, आपसे ज्यादा प्रैक्टिस कर रहा है। तो इस गेम को भी वही खेलता है जो सीरियस होता है। जो नॉलेजेबल है, सीरियस नहीं है, वो प्री नहीं निकाल पाता। जो गधा है, सीरियस है, खूब मॉक टेस्ट दे रहा है, वो प्री निकाल लेता है। याद रखिएगा दोस्तों, यहां पे कछुआ जीतता है, ये बात सच है, ठीक है, तो याद रखिएगा। लेकिन कछुए को भी खरगोश की चाल में चलना होगा, यहां fast and steady wins the race होगा, ठीक है। आपको यही पेपर ऑफलाइन दिया जाए तो आप दोस्तों डबल नंबर ला दोगे, क्योंकि कोडिंग डिकोडिंग में मार दोगे ठीक पेपर में ही, एक बार में पूरा पेपर देख लोगे।
पैसेज में भी खटाखट ऐसे कर लोगे अंडरलाइन, मतलब एक बता रहा हूं प्री में क्या होता है। लेकिन ऑनलाइन एग्जाम में माउस लेके इधर उधर भटकते रहोगे, कहाँ क्या क्लिक करना है, प्रैक्टिस ही नहीं रहेगी तो कैसे करोगे भाई। जैसे ऑफलाइन तो एक बार में सब प्लेयर दिख रहे हैं, लेकिन ऑनलाइन में एक बार में एक ही बॉल आ रही है। यानी ऑफलाइन अगर फुटबॉल का गेम है तो ऑनलाइन क्रिकेट का गेम है। तो मेरे भाई प्रैक्टिस करके जाना, कम से कम तीन चार मॉक टेस्ट देने के बाद तो समझ में आता है कि क्या हम क्या करेंगे। तीन चार टेस्ट देने के बाद तो नंबर उठना शुरू होता है, और हम सोचते हैं कि हम जाते ही सिक्सर लगा देंगे। तुम सिक्सर लगा सकते हो, लेकिन ऑनलाइन की प्रैक्टिस नहीं है। सेम पेपर दूंगा, लाओगे अगर सत्तर नंबर तो सेम पेपर दूंगा, ऑनलाइन अगर पहली बार दे रहे हो तो पैंतीस ही ला पाओगे। तुम भी वही हो, नॉलेज भी वही है, पेपर भी वही है, नंबर आधा क्यों हो गया? ऑनलाइन की प्रैक्टिस नहीं है। ऑनलाइन की प्रैक्टिस बना के जाना, ये बिल्कुल सही कह रहे हैं वैभव, ठीक है बिल्कुल। लेकिन उसके नंबर से फ्रस्ट्रेट मत हो जाना, उसके नंबर से कि मेरा नंबर कम आ रहा है, नंबर से फ्रस्ट्रेट नहीं होना। 2023 में निसार लॉन्च किया जाएगा दोस्तों, ठीक है। नासा और इसरो का ज्वाइंट वेंचर है। इसरो का मुख्यालय बेंगलुरु, के सीवन हेड हैं। इसरो 15 अगस्त 1969 को दोस्तों स्थापित हुई थी। पहले हेड थे विक्रम साराभाई, जिन्हें इंडियन स्पेस का जनक कहा जाता है, फादर ऑफ इंडियन स्पेस कहा जाता है। नासा की एक्टिव चीफ अभी भाव्या लाल चुनी गई थी, राजाचारी एस्ट्रोनॉट, और मंगल मिशन परसिवरेंस की हेड स्वाति मोहन चुनी गई दोस्तों। स्वाति मोहन ने मंगल मिशन को कामयाब किया अभी अमेरिका के, और इंजीन्यूटी हेलीकॉप्टर ने उड़ान भरी मंगल पे। ऐसा करने वाला कोई भी पृथ्वीवासी, पहला पृथ्वीवासी बन गए नासा वाले जिन्होंने दूसरे ग्रह पे उड़ान भरी है। उसकी हेड स्वाति मोहन है। क्यूरियोसिटी रोवर बहुत सारी इमेजेस ले रहा है। क्यूरियोसिटी रोवर जो कि मंगल पे घूम रहा है वो भी परसिवरेंस मिशन का ही हिस्सा है दोस्तों। अब यहां से हम लोग शुरू करते हैं रिवीजन। यहां से rapid fire revision, fastest revision चलेगा, क्योंकि ये क्वेश्चन कल हमने आपको डिटेल में पढ़ाई है, तो आज केवल क्वेश्चन आंसर चलेगा, क्योंकि आप लोग चाहते हो कि सर रिवीजन इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के करा दिए जाएं। मोदी सरकार का फिस्कल डेफिसिट, राजकोषीय घाटा दोस्तों 18.2% हो गया है जून के क्वार्टर का। हाल ही में किसके द्वारा academic bank of credit and artificial intelligence कार्यक्रम लॉन्च किया गया? तो ये नरेंद्र मोदी जी के द्वारा किया गया। एकेडमिक बैंक ऑफ क्रेडिट दोस्तों, इसमें क्या होगा, मल्टीपल ऑप्शंस होंगे, एंट्री कभी भी करिए और एग्जिट कभी भी करिए, आपके क्रेडिट इसको वो होते रहेंगे, क्रेडिट होते रहेंगे, और आप इस क्रेडिट के बदले में कभी भी अपनी पढ़ाई फिर से शुरू कर सकते हैं। तो कभी भी ड्रॉप करके कभी भी स्टार्ट कर सकते हैं दोस्तों।
ठीक है, तो multiple entries and exit option भी प्रदान करेगी ये डिजिटल बैंक के रूप में जो है ये आपके एकेडमिक क्रेडिट्स को <clears throat> स्टोर रखेगी। एक्सपोर्टर बनो, मिशन निर्यातक बनो, ये किस राज्य सरकार के द्वारा लॉन्च किया गया है? राजस्थान के द्वारा लॉन्च किया गया। दोस्तों ये जो है ना न्यू एजुकेशन पॉलिसी, के कस्तूरी रंगन साहब इसरो के पूर्व हेड इसके फादर हैं, जिसमें ये कहा गया है कि आपका ग्रेजुएशन कभी खराब नहीं होगा। पहले साल ड्रॉप कर दिए सर्टिफिकेट, दूसरे साल ड्रॉप किए डिप्लोमा, तीसरे साल में डिग्री और चौथे साल में रिसर्च विद डिग्री आपको मिलेगी। कभी भी कहीं से भी एंट्री कर सकते हैं, कहीं से भी एग्जिट कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे राजस्थान ने ये जो है एक्सपोर्टर्स डेवलप करने के लिए अशोक गहलोत, कलराज मिश्र यहाँ के राज्यपाल हैं, इन लोगों ने इसे लॉन्च किया है। दोस्तों राजस्थान की पिंक सिटी जयपुर में auto bank note processing centre RBI ने ओपन किया। अड़तीसवां वर्ल्ड हेरिटेज साइट जयपुर ही है, उनतालीसवां रामप्पा मंदिर है और चालीसवां है ढोलावीरा यूनेस्को का। प्रतिष्ठित आइजनर पुरस्कार हाल ही में किसने जीता है दोस्तों, फटाफट से बताएंगे। यूनेस्को की स्थापना 16 नवंबर 1945 को हुई थी। ऑड्रे अजोले इसके हेड है। फ्रांस और पेरिस में इसका हेडक्वार्टर है दोस्तों। यूनाइटेड यूनेस्को की चौवालीसवां सेशन अभी चाइना में चल रहा है, जिसने हमें दो वर्ल्ड हेरिटेज साइट दे दी है। हमारे वर्ल्ड हेरिटेज साइट की संख्या 40 हो गई है। लिवरपूल रिवर फ्रंट को यूनेस्को ने अपनी वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स की कैटेगरी से बाहर कर दिया, जो कि ब्रिटेन की रिवर फ्रंट है, लिवरपूल रिवर फ्रंट। आइजनर पुरस्कार दोस्तों हाल ही में किसे ने जीता है? आनंद राधा कृष्ण कृष्णन ने ये आइजनर अवार्ड जीता है। प्रसिद्ध ग्राफिक कलाकार आनंद राधा कृष्णन ने प्रतिष्ठित Will Eisner comic industry award जीता है, जिसे कॉमिक्स की दुनिया में ऑस्कर के बराबर माना जाता है। तो दोस्तों आनंद राधा कृष्णन जी को ये ग्राफिक कलाकार हैं, इन्हें ये अवार्ड मिला है। भारत और अन्य किस देश के बीच में कॉर्पेट का 36वां संस्करण हुआ है दोस्तों? तो भारत और इंडोनेशिया के बीच में हुआ है। इंडोनेशिया दुनिया का सबसे बड़ा द्वीप समूह है, इंडोनेशिया आर्किपेलागो है दुनिया का और सबसे अधिक मुस्लिम आबादी वाला देश है। इंडोनेशिया की कैपिटल जकार्ता में ही दोस्तों आसियान का मुख्यालय है, association of South East Asian nation. Association of South East Asian nation का इस बार का समिट वियतनाम में हुआ था, वियतनाम हनोई डोंग। और दोस्तों आसियान में 10 कंट्री मेंबर हैं, 16 होते 15 रह गए जिन्होंने आरसेप समझौता किया। आसियान के 10 मेंबर और 5 अन्य देशों ने समझौता किया। 5 अन्य देश कौन से हैं? चाइना है, जापान है, साउथ कोरिया है और ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड है। न्यूजीलैंड का ऑकलैंड दोस्तों दुनिया का बेस्ट शहर है और ऑस्ट्रेलिया के ब्रिस्बेन, ऑस्ट्रेलिया के ब्रिस्बेन में दोस्तों 2032 का ओलंपिक होने वाला है। और दोस्तों अगर बात की जाए तो ऑस्ट्रेलिया हमें 14 हमारे पुराने जो है कलाकृतियां और मूर्तियां देने को तैयार हो गया है। इंडिया और इंडोनेशिया के बीच में दोस्तों गरुड़ शक्ति होती है और कॉर्पोरेट मैत्री होता है इंडिया और थाईलैंड के बीच में, बोल्ड कुरुक्षेत्र इंडिया और सिंगापुर के बीच में। सिंगापुर भारत में सबसे बड़ा एफडीआई का सोर्स है, चांगी एयरपोर्ट बेस्ट एयरपोर्ट और development bank of Singapore best bank. Thailand Khon Ramlila जो होती है मुखौटे वाली, ये थाईलैंड की है जो यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट में है। ठीक है, क्लियर है। इंडोनेशिया में बीस हजार के नोट पर गणेश जी की मूर्ति बनी है, विष्णु जी गरुड़ पर विराजमान है। उनके एयरलाइंस का नाम गरुड़ एयरलाइंस है। मुस्लिम आबादी वाला देश है लेकिन रामलीला करती है, रामायण टीवी पे दिखाई जाते हैं। बाली द्वीप है, जकार्ता में चौराहों पर कहीं घटोत्कच, कहीं भीम, कहीं कर्ण, कहीं अर्जुन, कहीं कृष्ण, महाभारत के पात्रों की मूर्तियां हैं। उनके दूतावास में सरस्वती जी की तेरह फीट की संगमरमर की मूर्ति है। गरुड़ एयरलाइंस उनके एयरलाइंस का नाम है। तो दोस्तों ये है इंडोनेशिया, ये है इंडोनेशिया। भारत की तरफ से आईएनएस सरयू ने हिस्सा लिया दोस्तों। इसमें कॉर्पोरेट का मतलब क्या होता है दोस्तों? पेट्रोलिंग, कोऑर्डिनेटेड पेट्रोलिंग इसका फुल फॉर्म होता है, याद रखेंगे, ठीक है। और इसकी तरफ से इंडोनेशिया की तरफ से केआरआई बुआंग टोमो जो है इसने हिस्सा लिया, ठीक है। कॉर्पोरेट का मतलब क्या होता है? गश्ती अभियान चल, चलाया जाता है जिसे कोऑर्डिनेटेड पेट्रोल्स कहते हैं, ठीक है। ये 30 और 31 तारीख को बनाया गया। दोस्तों वर्ल्ड रेंजर डे किस दिन मनाया गया? विश्व रेंजर दिवस किस दिन मनाया गया? मेरे भाई 31 जुलाई को, 31 जुलाई को रेंजर डे मनाया गया। रेंजर्स जो होते हैं दोस्तों ये नेशनल पार्क्स के अधिकारी होते हैं जो वहां पे जानवरों से इंसानों की, इंसानों से जानवरों की रक्षा करते हैं। कई बार इनकी जान चली जाती है। इंटरनेशनल रेंजर अवार्ड इस बार महेंद्र गिरी को मिला। महेंद्र गिरी जी को मिला है दोस्तों, महेंद्र गिरी को दस हजार डॉलर मिला। ये उत्तराखंड के राजा जी नेशनल पार्क के, राजा जी नेशनल पार्क के रेंजर हैं दोस्तों, है ना। उत्तराखंड में ही जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क है जो भारत का सबसे पुराना नेशनल पार्क है। हेमिस नेशनल पार्क लद्दाख में है जो सबसे बड़ा नेशनल पार्क है। अंडमान निकोबार में South Beaten Island national park है जो सबसे छोटा नेशनल पार्क है। और मणिपुर में कैबुल लमजाओ नेशनल पार्क है जो भारत का तैरता हुआ नेशनल पार्क है।
दुनिया का पहला तैरता हुआ नेशनल पार्क है जो लोकटक झील पर फ्लोट कर रहा है। ठीक है, रेंजर अवार्ड महेंद्रगिरी से याद आया दोस्तों कि उड़ीसा में एक बायोस्फीयर रिजर्व भी बना है जिसका नाम महेंद्रगिरी बायोस्फीयर रिजर्व रखा गया है। ठीक है, क्लियर है, समझ गए? चलो, हाल ही में किसे प्रतिष्ठित महाराष्ट्र भूषण पुरस्कार से सम्मानित किया गया दोस्तों? तो लता मंगेशकर जी की बहन आशा भोसले जी को पंचम दा की वाइफ हैं आर डी बर्मन साहब, बहुत बड़े म्यूजिक डायरेक्टर थे, आशा भोसले जी को मिला है, है ना। उनकी जो पंचम दा की जो आखिरी जो म्यूजिक दिए थे वो मूवी का नाम था 1942 अ लव स्टोरी, है ना। बहुत अच्छी म्यूजिक देते थे, बड़ी महीन, मतलब ए आर रहमान के पहले उन्हीं की म्यूजिक थी जो हम लोग को पसंद आया करती थी ना। चलिए दोस्तों, किस राज्य सरकार ने टोक्यो ओलंपिक में रजत पदक विजेता मीराबाई चानू को एएसपी नियुक्त किया है? 49 केजी में वेट लिफ्टिंग में सिल्वर जीती है साइखोम मीराबाई चानू। और दोस्तों इसके पहले वेट लिफ्टिंग में सिडनी ओलंपिक में सन 2000 में कर्णम मालेश्वरी ब्रॉन्ज जीती थी, जो दुनिया की पहली भारतीय महिला थी जिन्होंने ओलंपिक में मेडल जीता था, जिन्होंने ओलंपिक में मेडल जीता था। अब दो मेडल जीतने वाली एकमात्र महिला हो गई हैं पीवी सिंधु, जो भारत की लक्ष्मी की ब्रांड एम्बेसडर भी हैं दीपिका पादुकोण के साथ। तो दोस्तों मीराबाई चानू को एएसपी नियुक्त कर दिया गया है एन वीरेंद्र सिंह के द्वारा मणिपुर में, मणिपुर में दोस्तों कर दिया गया एएसपी नियुक्त। ऐसे ही हिमा दास को आसाम का डीएसपी नियुक्त किया गया था दोस्तों अभी पिछले महीने में। क्लियर है, एक करोड़ रुपए का इनाम भी देने को कहा गया। भारतीय ओलंपिक संघ भी ने पचास लाख का इनाम देगा। बहुत सारे इनाम इनको मिल गए हैं दोस्तों, अब करोड़ों में खेल रही हैं। एक पदक जीत के इन्होंने भारत की नाक कटने से बचाई थी, वरना तीन चार दिन से तो नाक ही कट रही थी। अभी लवलीना का एक पदक श्योर है बॉक्सिंग में, दूसरा इनका हो गया और तीसरा पीवी सिंधु का हो गया। तो तीन पदक तो लड़कियों ने श्योर कर दिया। अब ये हॉकी टीम का क्या होगा ये आज पता चल जाएगा। सेमीफाइनल में महिला भी पहुंच गई है, पुरुष भी पहुंच गए हैं। तो देखते हैं आज क्या होता है। कर, वो करमजीत कौर जो डिस्कस थ्रो वाली थी वो बेचारी छठवें स्थान पे आई है, तो वो जो है नहीं पहुंच पाई है। फाइनल में तो पहुंच गई थी चौसठ फेंक करके, लेकिन यहां पे उतना अच्छा नहीं कर पाई। किस राज्य को नाबार्ड द्वारा पेयजल परियोजनाओं के लिए लोन दिया गया दोस्तों 445 करोड़ रुपए का? तो ये लोन पंजाब की कैप्टन अमरिंदर सिंह सरकार को दिया गया है।
ठीक है। NABARD national bank for agriculture and rural development का एक फंड है, रूरल इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट फंड। इससे वो स्टेट गवर्नमेंट को इसके लिए लोन देता ही देता है। नाबार्ड दोस्तों 12 जुलाई 1982 को आई थी, 1982 को मुंबई हेडक्वार्टर में है दोस्तों इसका। ये आरआरबी और कोऑपरेटिव बैंकों को भी लोन देता है। गांव के किसानों के लिए ये जिम्मेदार है कैसे लोन मिले। किसान क्रेडिट कार्ड 1998 में इसी ने शुरू किया था। गांव में कुटीर उद्योग कैसे बढ़े इसके लिए भी चिंतित रहता है। सेल्फ हेल्प ग्रुप का कॉन्सेप्ट भी इसी ने दिया था, नाबार्ड ने दोस्तों। नाबार्ड के हेड कौन है? Doctor G R Chintala, Govind Rajulu Chintala इसके हेड हैं मेरे भाई। और जब 1982 में सिक्स फाइव ईयर प्लान में नाबार्ड की स्थापना हुई थी तो शिव रमन कमेटी के रिकमेंडेशन पर हुई थी। शिव रमन कमेटी के रिकमेंडेशन पर। जितने भी ग्रामीण बैंक हैं, सहकारी बैंक है गांव में, उनको भी लोन देता है, राज्य सरकारों को भी लोन देता है रूरल डेवलपमेंट के लिए। अगला प्रश्न है दोस्तों आपके सामने कि हाल ही में जारी रिपोर्ट के अनुसार भारत के पास कितने मिलियन टन गोल्ड और रिजर्व है? तो 500 मिलियन टन गोल्ड और रिजर्व है। और सबसे ज्यादा बिहार के पास स्वर्ण अयस्क है दोस्तों खदानों में। बिहार में भारत का 44% गोल्ड और रिजर्व मौजूद है। जिया हो बिहार के लाला। दोस्तों बिहार एथेनॉल पॉलिसी लॉन्च करने वाला पहला राज्य है। जुलाई में जीएसटी से कितना राजस्व एकत्रित किया गया? सबसे ज्यादा रेवेन्यू भारत में इस समय जीएसटी से आ रहा है, कॉर्पोरेट टैक्स से भी ज्यादा, कॉर्पोरेट टैक्स से भी ज्यादा आ रहा है दोस्तों जीएसटी से राजस्व। तो एक लाख सोलह हजार करोड़ जीएसटी से राजस्व दोस्तों हमें प्राप्त हुआ है। एक जुलाई 2017 को दोस्तों इस जीएसटी लागू किया गया था। एक जुलाई को हम लोग जीएसटी डे मनाते हैं। सत्रह तरीके के इनडायरेक्ट टैक्स और तेईस तरीके के ऊपर लगने वाले उपकरों को खत्म करके जीएसटी आई थी। जैसे सेवा कर, सर्विस टैक्स पर लगता था स्वच्छ भारत उपकर और कृषि कल्याण उपकर, तो ये जब सेवा कर ही सर्विस टैक्स ही खत्म हो गया तो वो उपकर भी खत्म हो गया, सेस भी खत्म हो गया। सबसे ज्यादा एक लाख इकतालीस हजार करोड़ का रेवेन्यू अप्रैल में हुआ, अभी तक का हाईएस्ट रेवेन्यू अप्रैल में हुआ है दोस्तों। क्लियर है, याद रहेगा। चलिए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने गांव के बच्चों को प्ले स्कूल की सुविधा देने के लिए किस प्रोग्राम का शुभारंभ किया? विद्या प्रवेश प्रोग्राम का शुभारंभ किया। नेशनल नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो का हेड किसे चुना गया है दोस्तों? एस एन प्रधान को चुना गया है, क्योंकि राकेश अस्थाना जी दिल्ली पुलिस के कमिश्नर बन गए हैं, दिल्ली पुलिस के कमिश्नर बन गए हैं दोस्तों, इसलिए अब S N Pradhan ji national narcotics control bureau के हेड चुने गए हैं।
सीबीएसई बोर्ड जो कि पढ़ाई कराती है, artificial intelligence for all initiative इसने शुरू किया है इंटेल के साथ मिलके। माइक्रोसॉफ्ट के साथ मिलके इसने क्लास सिक्स से एट तक के बच्चों के लिए कोडिंग की पढ़ाई शुरू करी है न्यू एजुकेशन पॉलिसी के अंतर्गत, और क्लास एट से बारह वालों को डेटा साइंस सिखाएगा माइक्रोसॉफ्ट की मदद से। ठीक है, न्यू एजुकेशन पॉलिसी के जनक के Kasturi Rangan. Bharat bill payment system दोस्तों इसके सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया? भारत बिल पेमेंट सिस्टम जो आप online house tax, water tax और इनकम टैक्स सब भर दे रहे हो, भारत बिल पेमेंट सिस्टम के तहत ही होता है। भारत की कोई भी ऐसी डिजिटल क्रांति है उसका then NPCI ही है दोस्तों, याद रखेंगे। इसके सीईओ के रूप में नुपुर चतुर्वेदी को नियुक्त किया गया है, जो कई बैंकों में काम कर चुकी हैं, कई डिजिटल पेमेंट कंपनियों में भी काम कर चुकी हैं, एयरटेल पेमेंट में, पेयू इंडिया में, आईएनजी वैश्य में, बहुत सारे बैंकों में और पेमेंट कंपनियों में काम कर चुकी हैं। जुलाई में वर्ल्ड बैंक की इन्वेस्टमेंट शाखा इंटरनेशनल फाइनेंस कॉरपोरेशन ने किस बैंक में 4.99% शेयर खरीदा है? तो फेडरल बैंक में खरीदा है। फेडरल बैंक केरल कोच्चि का बैंक है। श्याम श्रीनिवासन जिसके हेड है, जिन्हें बैंकर ऑफ द ईयर का अवार्ड मिला था। भारत में सबसे अधिक बाघों की आबादी वाले राज्य को टाइगर स्टेट कहा जाता है। भारत का टाइगर स्टेट मध्य प्रदेश है। यहाँ सबसे ज्यादा नेशनल पार्क है। Van Vihar national park, Mandla national park, Sanjay national park, Bandhavgarh national park, Panna national park, Pench national park, Pachmarhi national park, Kuno national park, Satpura national park, बहुत सारे नेशनल पार्क है। 526 टाइगर भी हैं दोस्तों यहाँ पे, जिसकी वजह से ये टाइगर स्टेट का दर्जा पाता है। अगर इसके 526 हो गए होते कर्नाटक के तो ये टाइगर स्टेट हो जाता, लेकिन ये दो कम रह गया। कर्नाटक सबसे ज्यादा फॉरेस्ट ग्रोथ वाला स्टेट है, सबसे ज्यादा फॉरेस्ट वाला स्टेट मध्य प्रदेश है, और सबसे ज्यादा फॉरेस्ट परसेंटेज वाला स्टेट वो है मिजोरम। कौन है? मिजोरम, जहां पे हरूभाई खंपति मजे में है, मिजोरम में मजे में है। हरि बाबू कंपति नए जो है वहां के राज्यपाल बने हैं मिजोरम के, मजे में है दोस्तों, मजे में है। और जोर और जोर मथंगा यहाँ के मुख्यमंत्री हैं, जोर मथंगा यहाँ के मुख्यमंत्री हैं दोस्तों। कर्नाटक में बसवराज बोम्मई मुख्यमंत्री हैं और थावरचंद गहलोत राज्यपाल हैं। एमपी में एमपी ही जो है आ, गवर्नर हैं, राज्यपाल हैं। एमपी में एमपी गवर्नर है मंगू भाई पटेल, पटेल आनंदीबेन पटेल की जगह मंगू भाई पटेल। दोस्तों हाल ही में किस पेमेंट बैंक ने एक करोड़ फास्टैग का आंकड़ा पार कर लिया? इलेक्ट्रॉनिक टोल कलेक्शन जो रेडियो फ्रीक्वेंसी आइडेंटिफिकेशन पर वर्क करता है, टोल से गुजरिए, कैश नहीं देना है, पैसे कट जाएंगे फास्टैग के थ्रू। ये सुविधा भी दोस्तों डिजिटल पेमेंट की क्रांति है, एनपीसीआई ही देती है, National Payment Corporation of India, Mumbai headquarter. तो दोस्तों पेटीएम पेमेंट बैंक ने एक करोड़ का आंकड़ा पार कर लिया। पेटीएम पेमेंट बैंक का हेडक्वार्टर नोएडा में है दोस्तों, new Okhla industrial development authority, जहां पे नए सिक्के भी ढाले जाते हैं। नोएडा को गौतम बुद्ध नगर कहते हैं, जहां वेस्ट से चरखा बनाया गया। नोएडा में ही दोस्तों पुलिस यूनिवर्सिटी की ओपनिंग हुई है, इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ हेरिटेज शुरू हुआ है। जेवर एयरपोर्ट से नोएडा फिल्म सिटी तक दोस्तों पॉड टैक्सी सेवा 14 किलोमीटर की नोएडा में ही शुरू हो रही है। एचसीएल टेक्नोलॉजी का भी मुख्यालय नोएडा में ही है दोस्तों। और सैमसंग ने अपना दुनिया का सबसे बड़ा जो फैक्ट्री ओपन किया वो भी नोएडा में ही ओपन किया है। एचसीएल टेक्नोलॉजी भारत की बेस्ट एम्प्लॉयर है, जिसकी मालकिन रोशनी नादर मल्होत्रा भारत की सबसे अमीर महिला है और शिव नादर दूसरे नंबर के सबसे बड़े दानी हैं, अजीम एच प्रेमजी विप्रो वाले के बाद। और तीसरे नंबर के सबसे अमीर आदमी है अंबानी और अडानी के बाद। अडानी को ओलंपिक का स्पॉन्सर बना दिया गया है दोस्तों, ओलंपिक गेम में इंडियन टीम का, ये भी याद रखेंगे। नोएडा इसका मुख्यालय है, विजय शेखर शर्मा इसके हेड है। 2009 में पेटीएम आई थी, पेटीएम करो, इसकी फाउंडर कंपनी का नाम है 197। दिल्ली पुलिस के कमिश्नर हाल ही में किसे बनाया गया है मेरे भाई? राकेश अस्थाना जी को उनके रिटायरमेंट के ठीक पहले बनाया गया है। ये बीएसएफ के हेड थे और नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो के भी। ट्रांसजेंडर व्यक्तियों के लिए आरक्षण देने वाला पहला राज्य कौन सा बना है दोस्तों? ये बना है कर्नाटक। कौन बना है? कर्नाटक। कर्नाटक में बसवराज बोम्मई मुख्यमंत्री, थावरचंद गहलोत राज्यपाल। एनिमल वेलफेयर वॉर रूम स्थापित करने वाला पहला राज्य है। अवलोकन सॉफ्टवेयर, आर्थिक स्पंदन योजना, बुनकर सम्मान यो, सम्मान योजना, Khelo India university game, Jain university Bengaluru में, बेंगलुरु के केम्पेगौड़ा एयरपोर्ट को वॉइस ऑफ कस्टमर अवार्ड, और यहाँ पे वन परसेंट का आरक्षण दे दिया गया है ट्रांसजेंडर को। केंद्र ने मेडिकल स्टूडेंट्स के कोर्सेज में ओबीसी को 27 परसेंट का आरक्षण दे दिया है और इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन को 10 परसेंट का आरक्षण दे दिया है। महिलाओं ने महिलाओं को 33 परसेंट का आरक्षण दोस्तों मेडिकल इंजीनियरिंग के एडमिशन में बिहार ने दिया है। बिहार ने दिया है, जो एथेनॉल पॉलिसी लाने वाला पहला राज्य है, एथेनॉल पॉलिसी लाने वाला पहला राज्य है दोस्तों, ठीक है।
अर्जुन अवार्ड पहला जिन्हें मिला था नंदू नाटेकर जी, जिन्होंने बैडमिंटन में पहला इंटरनेशनल खिताब जीतने वाले पहले खिलाड़ी थे भारतीय। दोस्तों उनका निधन हो गया है, तो बैडमिंटन से रिलेटेड थे दोस्तों, सौ से ज्यादा खिताब जीते हैं। 1961 में स्थापित अर्जुन पुरस्कार पहला इन्हीं को मिला था। कुआलालंपुर मलेशिया, जहां बैडमिंटन फेडरेशन का मुख्यालय है, जहां का राष्ट्रीय खेल है बैडमिंटन, वहां पे दोस्तों टूर्नामेंट में इन्होंने पहला खिताब जीता था, जो किसी भी भारतीय द्वारा जीता गया पहला अंतर्राष्ट्रीय खिताब था 1956 में। कुआलालंपुर मलेशिया में ही थॉमस कप होता है दोस्तों बैडमिंटन का, जो पुरुषों का होता है, उबेर कप होता है महिलाओं का। ये क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछा जाता है। दोस्तों हाल ही में कौन सा शहर गुणवत्तापूर्ण पेयजल उपलब्ध कराने वाला पहला शहर बना? तो ये पुरी बना है दोस्तों। पुरी के सुदर्शन साहू जो कि मूर्ति कलाकार है, उन्हें क्या मिला? उन्हें मिला है दोस्तों कौन सा अवार्ड बताओ? उन्हें मिला है पद्म विभूषण अवार्ड। और दोस्तों पुरी में ही सुदर्शन पटनायक हैं, जिन्हें बहुत सारे पद्म पुरस्कार मिल चुके हैं, दुनिया के बहुत बड़े पुरस्कार मिल चुके हैं। सुदर्शन पटनायक रेत कलाकार हैं, सुदर्शन साहू मूर्ति कलाकार हैं, सुदर्शन पटनायक रेत कलाकार है, दोनों पुरी के हैं, उड़ीसा के हैं दोस्तों, याद रखिएगा उड़ीसा के हैं दोस्तों। उड़ीसा के मुख्यमंत्री कौन है? नवीन पटनायक हैं, जिन्होंने हॉकी का सबसे बड़ा स्टेडियम राउरकेला में बनाया है, बिरसा मुंडा स्टेडियम, बीस हजार की कैपेसिटी वाला। अगला वर्ल्ड कप जो हॉकी का होने वाला है उड़ीसा में ही होने वाला है। फेडरेशन ऑफ इंटरनेशनल हॉकी के हेड नरेंद्र बत्रा है, हेडक्वार्टर लॉजेन स्विट्जरलैंड में है दोस्तों, ठीक है। और उड़ीसा का जो उड़ीसा में ही पिछला हॉकी वर्ल्ड कप हुआ था 2018 वाला, जो भुवनेश्वर में हुआ था कलिंग स्टेडियम में, वहां भी होगा, राउरकेला वाले में भी होगा, ठीक है। वो उड़ीसा में ही बीजू पटनायक एयरपोर्ट है, भुवनेश्वर में बीजू पटनायक एयरपोर्ट है, ठीक है, क्लियर है, याद रहेगा। उड़ीसा में मो नाम से जितनी भी योजनाएं हैं ये उड़ीसा की है, मो परिवार, मो परिवार, मो प्रतिभा, मो विद्युत, ये सब जितनी भी योजना है। उड़ीसा पहला सुनामी रेडी राज्य है, भारत का पहला फायर पार्क भी उड़ीसा में बना है, ठीक है। तो दोस्तों ताबड़तोड़ तरीके से हम लोग ने रिवीजन भी कर लिया और आज के करंट अफेयर भी पढ़ लिए। हमारा लक्ष्य रहता है एक घंटे के अंदर आपको रिवीजन भी करा दे और उस दिन का करंट अफेयर भी पढ़ा दे। बहुत ज्यादा स्टैटिक जानकारी तो आप लोग कहीं ना कहीं से ले ही लेते हैं, करंट अफेयर में फोकस कीजिए क्योंकि 90% करंट अफेयर ही आता है। चलिए दोस्तों धन्यवाद, थैंक यू सो मच, शुक्रिया, हैव अ नाइस डे, खुश रहिए, मस्त रहिए।
कल से आठ बजे सुबेरे ऐप पर भी हम लोग क्लास होगी, याद रखिएगा करंट अफेयर का। आप लोग मुझे फॉलो कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, ऐप में फॉलो कर सकते हैं। शाम को छह बजे ऐप पे चल रही है मंथली करंट अफेयर जुलाई का, जिसे आप लोग ज्वाइन करेंगे, बहुत मजा आएगा। पोल के थ्रू आंसर चल रहा है। अंठानवे हैट आप लोगों ने डेडिकेट कर दिए हैं, अगर आप लोग कृपा रहेगी तो आज सौ भी पूरा कर देंगे आप ही लोग। आपको अगर हैट डेडिकेट करना है, अभी बच गए हैं, तो आप दोस्तों अपने प्रोफाइल में जाइए, मी में जाइए, बहुत सारे हैट होंगे जो डेडिकेटेड नहीं हैं, उसे आप डेडिकेट करके शतक पूरा कर सकते हैं आप मेरा। Thank you so much, bye bye, take care, love you so much.